दोस्तों यहां फाइनली Realme 2 के अंदर ColorOS 6 का Stable Update रॉल आउट कर दिया गया है और अगर आपको ये अपडेट अभी तक नहीं मिला है तो आप 10 जुलाई तक वेट कर लीजेए आपके फोन के अंदर भी आपके Realme 2 के अंदर ColorOS 6 और Android Pie का अपडेट आपको जल्दी देखने को मिल जाएगा खर चलिए दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाँगा Realme 2 के अंदर जो ColorOS 6 का Stable Update मिला है उसके अंदर हमें क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं हाला कि दोस्तो जैसा कि आप यहां दियान से देखें मेरे Realme 2 के अंदर अल्डेडी ColorOS 6 का अपडेट इंस्टॉल है जो कि दोस्तो बीटा अपडेट है और इसे मैंने पहले ही अपने फॉन के अंदर इंस्टॉल कर लिया था और यह अपडेट मुझे जो कि बीटा अपडेट है पहले ही मिल चुका था बट आज के इस वीडियो में मैं आपको इस्टैबल अपडेट के बारे में बताऊंगा जो कि मुझे Realme 2 के अंदर देखने को मिला है तो चलिए दोस्तो आज का वीडियो शुरू करते हैं तो जैसा कि दोस्तो आप यहां ध्यान से देखें मेरे पास यह Realme 2 है और यहां सेटिंग्स के अंदर हमें एक नोटिफिकेशन आया हुआ है चलिए हम फटावर जल्दी से चलते हैं सॉफ्टेयर अपडेट्स के अंदर और सॉफ्टेयर अपडेट्स में आप यहां ध्यान से देखें तो हमें एक नोटिफिकेशन रिसीव हुआ है खर चलिए हम देख लेते हैं कि इसके अंदर हमें कितने MB का अपडेट देखने को मिला है तो दोस्तों यहां Realme 2 के अंदर हमें एक अपडेट मिला है जिसके अगर साइज की बात की जाए तो 167 MB का इसका साइज है हलाकि दोस्तों अगर हो सकता है आपको अगर जब फर्स्ट टाइम अगर अपडेट मिला हो और आपको अपडेट का जो फाइल का साइज है वह काफी बड़ा देखने को मिले है चलिए अखर यहां पर देख लेते हैं कि यहां पर क्लिक करके कि कि इसके अंदर हमें क्या कुछ खास मिलता है चलिए खर हम देखेंगे कि अपडेट के बाद वो फीचर्स हमें देखने को मिलेगा या नहीं तो जैसी तुस्तों हम यह सेटिंग्स के अंदर आते हैं तो यहां पर हमें नेटवर्क सेलेट करने का आपशन देखने को नहीं मिलता है और डाउनलोड करने के बाद हम देखेंगे कि हमें इसके अंदर जो नेटवर्क चेंज करने का जो अप्शन होता है वो अब रियल्मी 2 के अंदर देखने को मिलेगा या नहीं तो चलिए हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं जब तक कि यह हमारा डाउनलोड नहीं हो जाता तो फाइली गाईज यहां अप्डेट की जो फाइल है वो कम्प्लिटली डाउनलोड हो चुके चलिए अप्डेट नाओ पर किलिक करके हम अपने फॉन को अप्डेट कर लेते हैं और उसके बाद देखेंगे कि हमें नेटवर्क के अंदर नेटवर्क टाइप की जो सेटिं और यह कम्प्लिटली अप्डेट भी हो चुका है चलिए अफटा फटा फट जल्दी से हम सेटिंग्स के अंदर चलते हैं और सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद हम देखें है कि रियल्मी 2 के अंदर हमें नेटवर्क प्रिफेर्ड का ओप्शन देखने को मिलता है यानि चलिए हम डॉल सिम के अंदर चलते हैं और यहां से हम किसी भी एक सिम को सलेक्ट कर लेते हैं और सलेक्ट करने के बाद दोस्तों आप यह धियां देखें कि हम अभी वह आप्शन देखने को नहीं मिलता जिसकी वज़ए से हम अपने रियल्मी 2 के अंदर 3G 4G का आप्शन सल नहीं कर सकते तो यह काफी बुरी बात दोस्तों इस तरह से रियलमी 2 के अंदर अभी हमारे फॉन के अंदर जो कलरोई 6 का अपडेट जो इंस्टॉल है वह एक इस्टैबल अपडेट है और हाल जल्दी आपको भी आपके फॉन के अंदर यह अपडेट देखने को मिल जाएग लाइक कीजिए शेयर कीजिए और साथी साथ चैनल को सबस्क्राइब परना बिल्कूल नहीं जो चलिए फिलाले इस वीडियो को फिनिश करते हैं मिलते हैं ऐसी एक और मज़दार वीडियो के साथ